जय हिंद दोस्तों welcome back to TubeTALK. दोस्तों 27 जून से 1 जुलाई के बीच में क्या कुछ रिलीज होकर देखने को मिलने वाला है आपको ओटीटी और सिनेमा में, इसकी पूरी लिस्ट दोस्तों अब आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। इसलिए वीडियो को पूरा सुन लेना, कहीं भी स्किप मत करना, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि ऐसी अपडेट्स मैं आपके लिए हमेशा लेकर आता रहता हूँ। और इस वीडियो को थोड़ा क्विक बना रहा हूँ क्योंकि ऑफिस के काम के साथ बिजी हूँ, लेकिन आपको फिर भी पूरी अपडेट दोस्तों यहाँ पर प्रोवाइड कर रहा हूँ। तो वीडियो को पूरा सुन लेना और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। तो आइए दोस्तों फिर इस वीडियो को शुरू करते हैं और आपको एग्जैक्टली बताते हैं कि इस हफ्ते आपको क्या कुछ रिलीज़ होकर देखने को मिलेगा। तो दोस्तों इस वीडियो की शुरुआत करते हैं ट्वेंटी सेवेंथ जून की रिलीजेस के साथ, जहां सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों अरे यार की, जो कि एक ट्रैजिक ड्रामा फिल्म है जो कि जेमप्लेक्स की ओरिजिनल मूवी है और जेमप्लेक्स के प्लेटफॉर्म पे कल रात से रिलीज़ हो चुकी है। और कहानी है ऐसे लड़के की जो अपनी लाइफ में कुछ सही नहीं हो रहा है और वो कैसे राशिफल और बाबाओं के चक्कर में पड़ जाता है। और इसे वेब फिल्म को दोस्तों जेमप्लेक्स के प्लेटफॉर्म पर रिलीज़ किया गया है सत्ताईस जून यानी छब्बीस जून की रात बारह बजे से इसे रिलीज़ कर दिया गया है। इसके साथ साथ दोस्तों आप में से काफ़ी लोग जो हैं वो गुजराती अपडेट्स मांगते हैं, तो अदको ददको ये एक गुजराती कॉमेडी ड्रामा मूवी है जो फिलहाल शेमारू मी के प्लेटफॉर्म पे रिलीज़ हो चुकी है। इसी के साथ साथ सत्ताईस जून को रिलीज़ हो रहा है कैफ़े मिनाडमैग, ये एक K B S original South Korean mystery action drama television series है जिसे netflix पर रिलीज़ किया जा रहा है सिर्फ कोरियन लैंग्वेज में 27 जून को। और इसी के साथ साथ बेंट, ये एक American romantic sitcom TV series है जिसे हिंदी लैंग्वेज में दोस्तों टाटा प्ले के चैनल पे रिलीज़ किया जा रहा है ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ जून से। अब बात करते हैं दोस्तों 28 जून की, जहां बड़ा रिलीज़ है ब्लास्टेड। ये एक Netflix original Norwegian sci fi comedy drama film है जिसे हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेजेस में दोस्तों 28 जून से netflix पे रिलीज़ किया जा रहा है। और इसी के साथ साथ दोस्तों only murders in the building का सीजन टू, जो कि एक Hulu original black comedy crime mystery thriller drama series है, इसे हुलू के प्लेटफॉर्म पर इंग्लिश लैंग्वेज में 28 जून से रिलीज़ किया जा रहा है। अब बात करें अगर ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जून की, तो एल डैंडी ये एक Spanish crime drama television series है जो कि हिंदी लैंग्वेज में दोस्तों एम एक्स प्लेयर के प्लेटफॉर्म पे रिलीज़ होने जा रही है और इसकी एक्सपेक्टेड डेट है ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जून, जहां आप इसे हिंदी में देख पाएंगे। इसी के साथ साथ एक्स्ट्राऑर्डिनरी अटॉर्नी वू, जो कि एक original six episode South Korean legal comedy drama television series है, इसे netflix के प्लेटफॉर्म पर कोरियन लैंग्वेज में दोस्तों 29 जून से रिलीज़ किया जा रहा है। फिलहाल इसे हिंदी में आप नहीं देख पाएंगे। इसी के साथ साथ ब्यूटी, ये एक upcoming Netflix original independent musical romantic drama film है जिसे netflix के प्लेटफॉर्म पर सिर्फ इंग्लिश लैंग्वेज में ट्वेंटी नाइन्थ जून को रिलीज़ किया जाएगा। दोस्तों बात करूं थर्टीएथ जून की, तो डियर विक्रम ये एक upcoming Voot select original Kannada language romantic political action drama film है जिसे वूट सिलेक्ट के प्लेटफॉर्म पर सिर्फ कन्नड़ा लैंग्वेज में थर्टीएथ ऑफ जून से रिलीज़ किया जाएगा। इसे हिंदी में रिलीज़ नहीं किया जाएगा।
इसी के साथ साथ दोस्तों सिनेमा में बड़ा रिलीज़ है कदुआ, जो कि दोस्तों रिलीज़ हो रही है हिंदी लैंग्वेज में भी, और ये एक तेलुगु मूवी है जिसकी लीड में पृथ्वीराज सुकुमारन, और दोस्तों ये भी एक political action drama thriller film है, और दोस्तों हिंदी डब्ड लैंग्वेज में भी इसे सिनेमाज में रिलीज़ किया जा रहा है, और इसके साथ साथ आपको तीन चार साउथ इंडियन लैंग्वेजेस में भी कदुआ मूवी जो है सिनेमा में देखने को मिलेगी। इसके बाद बात करते हैं दोस्तों bastard heavy metal dark fantasy की, जो कि एक Netflix original Japanese action adventure sci fi drama anime series है। इसे दोस्तों 24 एपिसोड हैं और इसे दोस्तों रिलीज़ किया जाएगा नेटफ्लिक्स के प्लेटफॉर्म पर इंग्लिश और जापानीज लैंग्वेज में थर्टीएथ ऑफ जून से। और दोस्तों शार्क डॉग सीजन टू ये एक Netflix original Singaporean kids animated adventure comedy series है, जिसे नेटफ्लिक्स के प्लेटफॉर्म पर हिंदी और इंग्लिश में थर्टीएथ जून से रिलीज़ किया जाएगा। अब बात करते हैं दोस्तों फर्स्ट जुलाई की, जहां सबसे पहले बात करते हैं वेब सीरीज़ की। तो मियाँ बीवी और मर्डर ये एक क्राइम कॉमेडी ड्रामा सीरीज़ है जिसकी लीड में राजीव खंडेलवाल और मंजरी फर्नांडिस, और कहानी है एक ऐसे कपल की जो सात साल से मैरिड है पर अभी फ़िलहाल उनके बीच में चीज़ें सही नहीं चल रही हैं, और ऐसे टाइम पर वो दोनों एक मर्डर का हिस्सा बन जाते हैं। और इस सीरीज़ का दोस्तों ट्रेलर आउट हो चुका है, आप इसे ट्रेलर को देख सकते हैं जहाँ आपको पता चल जाएगा कि कैसी क्राइम कॉमेडी सीरीज़ ये होने वाली है। और इसे रिलीज़ किया जाएगा दोस्तों एम एक्स प्लेयर के प्लेटफॉर्म पर फर्स्ट ऑफ जुलाई से, यानी तीस जून की रात बारह बजे से इसे रिलीज़ कर दिया जाएगा। इसी के साथ साथ दोस्तों द टर्मिनल लिस्ट, जो कि एक Amazon original eight episode American action thriller drama series है, जिसकी लीज में क्रिस पैट और साथ में टेलर किश, और दोस्तों इसे अमेजॉन प्राइम वीडियो के प्लेटफॉर्म पर रिलीज़ किया जा रहा है। हिंदी, तमिल, तेलुगु, कन्नड़ा, मलयालम, इंग्लिश सभी लैंग्वेजेस में एक साथ फर्स्ट ऑफ जुलाई से, यानी कि फर्स्ट ऑफ जुलाई को अब आप टर्मिनल लिस्ट हिंदी में भी अमेजॉन प्राइम पर देख पाएंगे। और दोस्तों इसके साथ साथ बड़ा रिलीज़ है स्ट्रेंजर थिंग्स का सीजन फोर वॉल्यूम टू, जो कि Netflix original sci fi fantasy horror mystery thriller drama series है, जिसे नेटफ्लिक्स पर हिंदी, तमिल, तेलुगु और इंग्लिश सभी लैंग्वेजेस में एक साथ दोस्तों फर्स्ट जुलाई को रिलीज़ किया जाएगा। दोस्तों इसके साथ साथ आपको देखने को मिलेगा आन्यास ट्यूटोरियल, जो कि एक तेलुगु कॉमेडी ड्रामा सीरीज़ है जो कि आहा ओरिजिनल के ऐप पर रिलीज़ होगी। और इसके साथ साथ दोस्तों रुद्र बिनार ओबिशॉप जो का सीज़न टू, जो कि एक मिस्ट्री ड्रामा सीरीज़ है और इसका सीज़न वन ऑलरेडी आउट हो चुका है और इस सीज़न वन की कहानी इसके बाद ही सीज़न टू अब शुरू होगा और इसे फर्स्ट जुलाई को दोस्तों हॉय चॉय के प्लेटफॉर्म पर रिलीज़ किया जाएगा। इसी के साथ साथ फर्स्ट जुलाई को देखने को मिलेगा द प्रिंसेस, जो कि एक Hulu original American dark fantasy action comedy drama film है, जिसे दोस्तों हुलू के प्लेटफॉर्म पर इंग्लिश लैंग्वेज में रिलीज़ किया जाएगा। दोस्तों OTT पर काफ़ी सारी मूवीज़ फर्स्ट जुलाई को रिलीज़ होने जा रही हैं। सबसे पहले बात करते हैं धाकड़ की, जो कि एक Indian Hindi language espionage action crime thriller drama film है, जिसकी IMDb rating है 5.1 की। और दोस्तों फाइनली अब ये डिजिटल प्रीमियर करने जा रही है ज़ी फाइव के प्लेटफॉर्म पर हिंदी लैंग्वेज में। लीड में आपको देखने को मिलेंगे कंगना रनौत, और दोस्तों यहाँ पर आपको इंटेंस लुक देखने को मिले थे कंगना रनौत और अर्जुन रामपाल के, और अब इस मूवी को दोस्तों ज़ी फाइव के प्लेटफॉर्म पर रिलीज़ किया जा रहा है। इसी के साथ साथ दोस्तों पृथ्वीराज, जिसकी लीड में अक्षय कुमार, दोस्तों एक्सपेक्टेड है कि फर्स्ट जुलाई को ये मूवी अमेजॉन प्राइम के प्लेटफॉर्म पर ऑन रेंटल बेसिस आ जाएगी। अभी तक चैनल कंफर्मेशन नहीं आई है, लेकिन दोस्तों ऑलमोस्ट ये तय हो चुका है कि ये आपको फर्स्ट ऑफ जुलाई से अमेजॉन प्राइम पर रेंटल बेसिस पर देखने को मिल सकती है। चैनल कंफर्मेशन आने पे मैं आपको अपडेट दे दूंगा। इसी के साथ साथ दोस्तों बबलू बैचलर जो कि 2020 की एक कॉमेडी ड्रामा मूवी है, लीड में है शर्मन जोशी। और दोस्तों यहाँ पर कहानी है एक ऐसे आदमी की जो कि दो शादियों के बीच फंसने के जा रहा है। और दोस्तों इसे अब शेमारूमी के प्लेटफॉर्म पर रिलीज़ किया जा रहा है बबलू बैचलर को, और दोस्तों फर्स्ट जुलाई से रिलीज़ कर दिया जाएगा। इसके साथ साथ द क्रेगलिस्ट किलर, ये एक American biographical crime drama film है जो netflix पर दोस्तों रिलीज़ होने जा रही है हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेजेस में फर्स्ट ऑफ जुलाई से। और दोस्तों फर्स्ट ऑफ जुलाई को कुछ सिनेमा रिलीजेस भी होने जा रही हैं, जिसमें दोस्तों बड़ा रिलीज़ है ओम द बैटल विद इन। और दोस्तों इस मूवी को रिलीज़ किया जाएगा फर्स्ट जुलाई को सिनेमाज में। इसके नाम को भी चेंज कर दिया गया, नया नाम मैंने ध्यान नहीं दिया क्या है, ये आपको दोस्तों देखने को मिल जाएगी। अब सिनेमाज में इसे रिलीज़ कर दिया जाएगा फर्स्ट ऑफ जुलाई को। और दोस्तों इसके साथ साथ रॉकेटरी द नम्बी इफेक्ट, ये एक upcoming Indian multilingual biographical sci-fi drama film है। और दोस्तों ये कहानी है नम्बी नारायणन की, जो कि एक फॉर्मर साइंटिस्ट और एरोस्पेस इंजीनियर थे इंडियन स्पेस रिसर्च में। और दोस्तों इनके ऊपर एक गलत एलिगेशन लग गया था जासूसी का, और उसके बाद इनकी ज़िंदगी कैसे बदली वो हमें देखने को मिलेगा रॉकेटरी द नम्बी इफेक्ट में, जो कि ट्रू इंसिडेंट्स के ऊपर बेस्ड है। और दोस्तों सिनेमाज में से हिंदी, इंग्लिश, तमिल, तेलुगु, कन्नड़ा और मलयालम सभी लैंग्वेजेस में एक साथ फर्स्ट ऑफ जुलाई को रिलीज़ किया जा रहा है।
तो दोस्तों ये थी मेरी कंप्लीट लिस्ट, जहाँ पे मैंने आपको बता दिया है क्या कुछ इस हफ्ते रिलीज़ होने वाला है। OTT, cinema, web series, movie सब कुछ कवर करके दे दिया है। कुछ रह गया हो तो दोस्तों मुझे कमेंट कर देना, कोई अपडेट चाहिए हो तो मुझे कमेंट कर देना, और इंस्टाग्राम पे अगर कनेक्टेड रहोगे तो वहाँ मुझे मैसेजेस भी भेज सकते हो। Until I get back to the next video, it's goodbye from TubeTalk.